ठीक है, doing well, this side Tapan K R and welcome to our hacker vlog. आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं मैं हमारी इस वीडियो में, जिसमें आज बात करने वाले हैं OWASP check testing guide version 4 की चेकलिस्ट है ये, जो मैं कंप्लीट बताने वाला हूं आपको पूरे पूरे सीरीज़ के अंदर। ये सीरीज़ होने वाली काफ़ी एक्सक्लूसिवली उन लोगों के लिए जो वेब एप्लीकेशन टेस्टिंग के अंदर अपना करियर प्लान कर रहे हैं। तो बेसिकली ये चेकलिस्ट जो है ये काफ़ी बड़ी चेकलिस्ट होती है। ऑल्दो कंपनीज के अंदर, जैसे मान लो अगर आप कंसल्टेंट है तो आप इस चीज़ को फॉलो नहीं कर पाते, पर अगर आप कंपनी में काम कर रहे हैं तो ये चेकलिस्ट काफ़ी कुछ हेल्प करेगी। और ये OWASP ने खुद ने प्रोवाइड करी है, तो वेब एप्लीकेशन में ये एक तरीके से देवता है। इस पर्टिकुलर चेकलिस्ट के अंदर हम लोग वो सारे पैरामीटर कवर करते हैं जो एक पेंटेस्टर किसी एप्लीकेशन में कवर करता है सिक्योरिटी टेस्टिंग के दौरान। सो बेसिकली ये होने वाली काफ़ी यूजफुल, और इसके ऊपर शायद कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलने वाला जो हम सीरीज लेके चल रहे हैं उसके अंदर। OWASP के अंदर जितने भी पार्ट है, जैसे पहला वाला पार्ट जो रहेगा वो information gathering होगा, उसके बाद फिर हमारा आएगा configuration and deploy management testing आएगा, उसके बाद फिर आइडेंटिटी मैनेजमेंट टेस्टिंग आएगा, ऑथेंटिकेशन टेस्टिंग आएगा, उसके बाद देखो यहाँ पे दे रखा है ऑथराइजेशन टेस्टिंग दे रखा है, उसके बाद फिर सेशन मैनेजमेंट टेस्टिंग आएगा आपका, उसके बाद डेटा वैलिडेशन टेस्टिंग आएगा, उसके बाद फिर आप नीचे आएंगे अपन काफ़ी तो, और फिर आएगा यहाँ पे एरर हैंडलिंग आएगा, क्रिप्टोग्राफिक रिलेटेड इश्यूज हम लोग डील करेंगे इसके अंदर, उसके अलावा बिजनेस लॉजिक टेस्टिंग हम लोग कवर करने वाले हैं, और नीचे आए क्लाइंट साइड टेस्टिंग आने वाली है, और फिर उसके बाद जो भी इसके अंदर रिजल्ट रहेगा वो बेसिकली हम लोग शेयर करेंगे आपके साथ में रिपोर्ट बना के। और बात गाइस, मैं ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होने वाली कि ये मैं पूरा लाइव करके दिखाने वाला हूँ, मतलब डमी तो रहेगा ही सही, साथ में मैं लाइव साइट्स के ऊपर भी ये आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। एंड आफ्टर that इसके सबसे बेस्ट बात जो होती है ना वो क्या होता है कि ये समरी, आप इसमें समरी देख पाएंगे जैसे जैसे मैं इन्फॉर्मेशन डालता जाऊंगा। उसके अलावा रिस्क असेसमेंट कैलकुलेटर है, जैसे जैसे आप यहाँ पे भर रहे हैं, जैसे रिजल्ट है, रिजल्ट में क्या है, पास है या फिर इशू आया, क्या इशू आया, तो जैसे जैसे आप ये भरेंगे ऑटोमेटिकली पीछे अपना एक ग्राफ जो है वो बिल्ड होता चल जाएगा। तो ये सबसे बेस्ट बात होती है इसके अंदर कि देखो यहाँ पे दे रखा है कि भाई सेंसिटिव डेटा क्या है, तो वो सब चीज़ें ऑटोमेटिकली रिस्क रेटिंग आपकी आती रहेगी। और इन the end हम लोग देखेंगे भाई रिस्क रेटिंग क्या है उस वेबसाइट की। और रेफरेंसेस दे रखे हैं, ये सारे रेफरेंसेस दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है ना, ये जो बेसिकली अपने इन सब के अंदर यूज करने वाला। तो ये काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वाला जो सीरीज है, जिसके अंदर आप प्रॉपर सीखेंगे टेस्टिंग गाइड वर्जन 4 चेकलिस्ट को मैं सॉल्व कर दिखाने वाला हूँ। और बेसिकली यहाँ पे मैं करने वाला हूँ हर एक पर्टिकुलर इशू को एड्रेस करने वाला हूँ और उसके ऊपर प्रैक्टिकल परफॉर्म करके देखेंगे। तो ये पहली वीडियो जो है ये सबके लिए ओपन है, पब्लिक टू ऑल, ताकि आप समझ सकें इस सीरीज के अंदर क्या होने वाला है और किस लेवल पर प्रैक्टिकल जो है वो होने वाले। तो इसलिए मैंने ये पहली वाली वीडियो सबके लिए ओपन रख दिया। और उसके बाद जो है ये आप अगर आपको सिर्फ पूरी सीरीज चाहिए जो हम पूरे इस महीने में डेवलप करेंगे, नवंबर वाले पूरे महीने में ये पूरी सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे इस चैनल को Cyber-Mania के अंदर। Cyber-Mania के अंदर ये पूरी पूरी सीरीज रहेगी। हमारे और प्रीमियम वीडियोस तो है ही सीरीज, साथ में ये सीरीज भी रहेगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है web testing point of view से। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे शुरुआत करते हैं हमारी आज की वीडियो और शुरुआत करते हैं प्रैक्टिकल का। तो पहला यहाँ पे दे रखा है कि information gathering में OTG info 001। तो गाइस बता दूं मैं आपको कि यहाँ पे OTG info 001 जो दे रखा है उसके अंदर conduct search engine discovery and reconnaissance for information leakage. So basically यहाँ पे नाम देखा, टेस्ट का नाम क्या है, प्लस डिस्क्रिप्शन दे रखा है use search engine to search for network diagram, configuration, confidence और क्रेडेंशियल्स और एरर मैसेज कंटेंट या और टूल जो हमें यूज़ करना है उसमें से हम लोग गूगल हैकिंग कर सकते हैं, साइट डिगर कर सकते हैं, इसके अलावा शुडान कर सकते हैं, फोका कर सकते हैं और पंक स्पाइडर कर सकते हैं। तो इसके अंदर अभी इसको मैं करता हूँ not started, इसको भी करता हूँ not started और इसको भी करते हैं। तो मैंने जो अभी टूल यूज़ मुझे करने वाले हैं पर्टिकुलर इस चीज़ के लिए, और मेरा टारगेट जो होने वाला है वो होने वाला है, ऑब्वियसली बात है कोई ना कोई बड़ी साइट लेंगे अपन। सो microsoft.com हम लोग ले रहे हैं, हमारा टारगेट जो रहेगा इस पूरे टेस्टिंग के दौरान हम उसी पे ही सब चीज़ टेस्ट करने वाले हैं। जो लगेगा ठीक है वो दिखाई देगा, जो नहीं लगेगा वो कोई दिक्कत नहीं, इसको हम पास कर देंगे फिर आगे, ठीक है ना। तो ऐसा होगा, मतलब ऐसा नहीं कि हम सारे पैरामीटर टेस्ट कर पाओगे क्योंकि पॉसिबिलिटी नहीं है, अगर वहाँ लॉगिन ही नहीं कर पा रहे तो कहाँ टेस्ट कर पाओगे। तो इसलिए सारे पैरामीटर नहीं, पर हाँ जितना मैक्सिमम हो सकेगा वो मैं दिखाऊंगा करके आपको कि हाँ ये चीज़ें पॉसिबल है। तो जो पहली आपको information gathering करनी है वो आप कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है गूगल हैकिंग का यूज़ कर लें या फिर शुडान का यूज़ कर लें। करके दिखाने वाला हूँ मैं सेशन के अंदर। और पहले मैं दिखाने वाला हूँ गूगल हैकिंग का, जैसे let suppose कि मतलब हमारा जो टारगेट है वो क्या है, पहले मैं google.com open कर लेता हूँ और हमारा टारगेट जो है वो क्या है microsoft.com। तो साइट कॉलन, यहाँ पे गूगल डॉक्स आप बना भी सकते हैं microsoft.com। तो microsoft.com से रिलेटेड जितना भी कंटेंट होगा वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से आप बेसिकली एक तो ये इन्फॉर्मेशन निकालते हैं कि भाई इस साइट के ऊपर क्या क्या चीज़ें और लिंक्स वगैरह अवेलेबल हैं, ठीक है ना। उसके अलावा आप यहाँ पे और अगर आपको एडवांस लेवल पे कुछ और बनाना है तो वो भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मान लो कि फाइल टाइप कौन सा करना है, या फिर पर्टिकुलर आपने कोई XLS ढूंढ रहे हैं, जैसे let suppose दिखाता हूँ मैं आपको फाइल टाइप कॉलन PDF, ठीक है। इस तरीके से आप दिख रहा है आपको microsoft.com पे जितनी भी PDF file है वो सब आपको नजर आ जाएगी। तो बेसिकली इस तरीके से आप ये जो है ये हमारा गूगल डॉक्स है, जहाँ पे मैं गूगल ऑपरेटर जैसे बोलते हैं साइट हो गया हमारा, फाइल टाइप हो गया, सब गूगल ऑपरेटर से जिनको स्पेस स्पेस डाल के मैं डिफाइन कर रहा हूँ। पहले मैंने साइट डिफाइन कर दी, साइट मेरा क्लियर हो गया। अब उसके अंदर मुझे क्या डिफाइन करना है, फाइल टाइप। तो फाइल टाइप मैंने PDF कर दिया। तो दिख रहा होगा आपको जितने भी नीचे लिंक्स आ रहे हैं ये सारे सारे माइक्रोसॉफ्ट पे जो PDF available है वो दे रखा है। यहाँ पे ये क्या सिखा रहा है मुझे, चाइनीज सिखा रहा है, पता नहीं क्या सिखा रहा है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे और भी चीजें जैसे मान लो ऑल इन टाइटल कर सकते हैं, आप टाइटल इन टाइटल कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ऐसे ऐसे आप काफी सारी मल्टीपल लेना डॉक्स को डिफाइन करके आप अपने सर्चेस को और डिफाइन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अभी ढूंढता हूँ XLS, तो अभी यहाँ नहीं मिल रही, हाँ एक ही अभी एक्सेल अवेलेबल है microsoft.com के ऊपर, एक एक्सेल अवेलेबल है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है बेसिकली ये डाउनलोड हो गई हमारी। तो इस तरीके से गूगल डॉक का यूज करके आप काफी कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करके देगी। इसके अलावा जैसे शोडान दे रखा है, शोडान से भी काफी कुछ निकाल सकते हैं अपन। शोडान में सिर्फ आपको कंपनी का नाम डालना है माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। और यहाँ पे सर्च पे क्लिक करता हूँ मैं, तो माइक्रोसॉफ्ट जो एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ऑब्वियसली बात है, वहाँ पे काफी सारे सर्वर्स होंगे। तो दिखा रहा दिखा रहा है आपको ये कि भाई इतने सारे रिजल्ट्स जो है इसने फाइंड आउट कर लिए। उसमें से काफ़ी जितने रिजल्ट्स हैं आपके यूनाइटेड स्टेट के हैं, फिर चाइना, हांगकॉन्ग, कोरिया और फिर जर्मनी। पोर्ट्स जो पोर्ट नंबर हिसाब से अगर अपन देखा जाए इसके रिजल्ट्स, तो वो पोर्ट नंबर 80 पे इतने रिजल्ट्स मिले हैं, 443 पे इतने मिले हैं और 5985 पे इतने मिले हैं आपको। ये सारे उन्होंने पोर्ट्स के हिसाब से दे रखा है। उसके अलावा टॉप ऑर्गेनाइजेशंस कौन कौन से और टॉप प्रोडक्ट्स कौन कौन से दे रखे हैं। इवन आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं कि भाई ये जो आईपी एड्रेस है ना, दिख रहा है आपको यहाँ पे आईपी एड्रेस जो हम कलेक्ट कर सकते हैं इसके। जैसे मान लो कि मैंने बना लिया इसका। अब ये जो मैं स्टेप बाय स्टेप बनाते चल रहा हूँ, इसकी मैं एक अलग मुझे वर्ड लिस्ट बनानी, मतलब एक वर्ड फाइल बना लेता हूँ मैं, जो मेरे काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। और उसके अंदर मैं स्टेप बाय स्टेप सब डिफाइन करते चलूँगा कि मेरे को किसके अंदर क्या क्या चीज़ें मिली है, ठीक है। तो जैसे मैंने ये पूरी की पूरी एक डिफाइन कर दिया, यहाँ पे आगे ऐड करता चलूँगा मैं, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो पहला जो है, पहला वाला पार्ट जो है मेरा वो क्या है मेरा, एक बार मैं देख लेता हूँ यहाँ पे। तो अपन साथ में रिपोर्ट भी बनाते चलते ताकि आपको वो दिक्कत भी ना हो कि भाई तपन सर के ना रिपोर्ट भी चल रही नहीं चल रही साथ में, वो भी अपन एक बार डिफाइन कर लेते हैं साथ में ही, ठीक है ना। तो ये ओके सॉरी ये हो गया हमारा ये कंटेंट। अब ये है OTG, हाँ ठीक है। तो ये हमने डिफाइन कर लिया भाई, ये मेरा इस चीज़ के लिए है। अब उसके बाद जो है मेरा यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ जाएगा, जो भी मैं इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा हूँ वहाँ पे, जो भी मैं सर्च कर रहा हूँ, वो सारी डिटेल्स मेरी इधर आती चल जाएगी। अब जैसे मैंने यहाँ पे डिफाइन करा है कि भाई मैंने माइक्रोसॉफ्ट टाइप करा तो मुझे ये चीज़ मिल गई, ये एक आईपी एड्रेस मिल गया। ऐसे करके मुझे ना मतलब ये ओपन सोर्स information gathering होती है जहाँ पे आपको जो भी आपको लगता है आईपी एड्रेस या फिर जो भी डिटेल आपको पब्लिकली अवेलेबल मिलती है वो सब आप स्टोर कर सकते हैं यहाँ पे, रादर देन मतलब बाद में आके फिल्टरिंग वगैरह होगी। क्योंकि जैसे आपने ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग के अंदर देखा होगा, हमारे दूसरे चैनल के अंदर भी उसके अंदर ही दिखाया था मैंने आपको कि आपको ऐसे information gathering करनी है, जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। अभी इस टाइम पे आप है ना टू the point information नहीं देख रहे, अभी आप इस टाइम पे जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है इंटरनेट पर, हो सकता है कि वो पुराना कैश क्यों ना हो, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे नोट डाउन कर देनी है। काफ़ी हेल्पफुल रहती है सारी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि इन्हीं से कहीं ना कहीं अटैक बन सकता है और इसी से हमें वन बाय वन एप्लीकेशन के लॉजिक्स वगैरह जो है वो भी चेक करना है। इवन मैं इसके अंदर जो मेरी मेन टारगेट है microsoft.com, उसका भी आईपी एड्रेस डाल ही देता हूँ मैं साथ में लगे हाथ, क्योंकि वही मेरे काम आने वाला है आगे। microsoft.com अभी मेरे प्रैक्टिकल के ऊपर चलेगा, 20 हो गया हमारा, ठीक है। अरे ये तो बहुत बड़ा हो गया, ठीक है। तो 20 ले लेते हैं अपन, 20 ये अपन डाल दिया नहीं, 20.112.52.29, ठीक है। सो ये कुछ आईपी एड्रेस हो गए जो मैंने अभी निकाले हैं। ऐसे तो बहुत सारा आईपी एड्रेस एक्चुअली मैं सारे दिखा नहीं पाऊंगा आपको, पर हाँ आपको इस टाइप का एक सर्चिंग में डाल देना कि भाई ठीक है आपको ये किससे मिला है, शोडान से मिले हैं, ठीक है, शोडान का रिजल्ट है आपका। उसके बाद फिर आपने वहाँ से गूगल डॉक से क्या ढूंढा, गूगल डॉक में आपने कौन सा गूगल डॉक यूज़ करा था वो भी आप डाल सकते हैं यहाँ पे। गूगल डॉक आपने डिफाइन करा था कौन सा वाला, इन URL colon colon microsoft.com, और फिर इन फाइल टाइप अपन ने डिफाइन करा था, फाइल टाइप कॉलन, और फिर आप डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पे PDF, ठीक है ना। तो मेरा ये गूगल डॉक रहा होगा, फिर वहाँ से मुझे कुछ PDF के लिंक्स मिले, वो मैं यहाँ पे शेयर कर सकता हूँ। तो जैसे मान लो पीछे आता हूँ मैं वापस से और बैक करता हूँ, बैक, एक और बैक, ठीक है। अब ये मुझे जो कुछ लिंक्स मिले हैं, ठीक है ना, हो सकता है यहाँ पे कुछ और है ना, इसका PDF है कोई है ना, मतलब कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, इन सब के लिंक्स आपको वहाँ पे पेस्ट कर देने, ठीक है। तो ये मुझे ओपन सोर्स information gathering के दौरान मिला है, ठीक है। पहला वाला हो गया, सेकंड हो गया। ये बेसिकली आपके जब आप है ना कंपनी के लिए ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग करेंगे वहाँ पे भी काफ़ी यूजफुल होगा ये वाला स्टेप जो है। तो ये कंपनी को जानना है बेसिकली कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन उसकी वेबसाइट रिलेटेड वो इंटरनेट पे लीक करके बैठा हुआ है, ठीक है। तो इसको थोड़ा डाल देते हैं इसके अंदर। मैं सैम्पल तौर पे कुछ डेटा कलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, सारे मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इतना टाइम नहीं रहेगा, वरना बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, ठीक है। तो मैं सैम्पल तौर पे मैंने 4 लिंक्स कलेक्ट कर दिए हैं, तो मेरा गूगल डॉक वाला भी हो गया है और ये भी हो गया मेरा, शुडान हो गया। फोका भी एक सॉफ्टवेयर है पर अभी विंडोज़ में प्रॉपर्ली रन नहीं कर पा रहा, तो एक बार आप लोग देख लेना उसको, ठीक है ना। तो बेसिकली इस तरीके से मैं और भी साइट से इंफॉर्मेशन निकाल सकता हूँ। साइट डिगर हो गया, ठीक है ना, पंक स्पाइडर हो गया, वहाँ से भी। सेकंड जो है OTG, इसको कॉपी कर लेता हूँ, info 002। अब हमारा नेक्स्ट वाले पार्ट पे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, इसको मैं यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है। ये अपना कॉलन, और फिर उसके बाद में कहाँ चले गए गुरुजी, ये रहा फिंगरप्रिंट वेब सर्वर। अब देखो यहाँ पे समझना है कि यहाँ फिंगरप्रिंट करना अपन को वेब सर्वर को। सो बेसिकली यहाँ पे कुछ मैंने टूल्स के नाम दे रखे हैं ऑलरेडी, ठीक है ना। यहाँ पे है ना मैंने पहली बात तो है ना जो OWASP checklist है वो भी खुद आपको टूल के नाम देगी, पर अगर आप चाहें तो अपने खुद के टूल के नाम भी डिफाइन कर सकते हो, क्योंकि देखो आप भी टेस्टिंग करते हैं, ठीक है ना, सीखा ही है आपने hacker vlog चैनल से, तो आप चाहो तो अपने भी टेस्टिंग अपने भी टूल के नाम डिफाइन कर सकते हो। डिपेंड करता है कि आपको किस पे रिलेवेंट रिजल्ट मिल रहा है, जो उसने बोला जरूरी नहीं वो अभी भी अवेलेबल हो, तो ये हम टेस्टिंग के दौरान खुद ही आइडेंटिफाई कर लेते हैं भाई मुझे इस पर अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे क्या देखा है कि आपको फिंगरप्रिंट करना है वेब सर्वर को, वेब सर्वर के बारे में इन्फॉर्मेशन निकालनी, जैसे मान लो कि find the version and type of a running web server to determine known vulnerabilities and the appropriate exploit, मतलब कि कौन सा वर्जन रन कर रहा है वो चीज़ मुझे आइडेंटिफाई करना है, ठीक है ना। अगर मुझे वर्जन पता है तो उसके बाद फिर मैं आगे डिटेल भी निकाल सकता हूँ। तो मुझे वर्जन निकालने के लिए मुझे पास कुछ HTTP recon tool है, या फिर व्हाट वेब हो गया। What web भी एक अच्छा टूल है जो मैं काली के साथ में कर सकता हूँ यूज़। तो मैं साथ में काली मशीन के अंदर ही जो टूल मेरे चलेंगे वो भी मैं लेके चलता रहूंगा मैं, ठीक है ना। और अभी टू the point अपन को इन्फॉर्मेशन निकालनी है, ऐसा नहीं कि अपन सारे घुस जाएं भी हैक करने के लिए पहली वीडियो में, ऐसा नहीं होता। One by one step by step सारी चीजें आती रहेगी। <coughs> What web जो है आपका, what web, और फिर आप साइट में डिफाइन कर दो कि आपको किसके लिए कर रहे हो। मेरा टारगेट जो है वो microsoft.com है, www.microsoft.com, ठीक है। जो भी अपन को इश्यूज आएंगे वो अपन यहीं पे रिजॉल्व करेंगे ताकि पता चल जाएगा अगर बड़ी साइट होगी। देखो ये तो कॉमन साइट है, ये एक पब्लिक साइट है, तो इसके अंदर जो भी इश्यूज आएंगे वो आपके सामने ही होंगे, ठीक है। कुछ नहीं चलेगा तो भी सामने होगा, कुछ चलेगा तो भी सामने होगा, ठीक है। अब देखो इससे यहाँ पे बता रहा है कि रिडायरेक्ट लोकेशन, तो कहाँ रिडायरेक्ट कर रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको रिडायरेक्ट कर रहा है वो इंडिया वाली पे रिडायरेक्ट कर दिया इसने। Microsoft.com जो है फाउंड तो हुआ है पर ये कंट्री यूएस बेस्ड है, यहाँ पे फिर रिडायरेक्ट करा है इसने कहाँ पे, EN वाले पे, ठीक है। और फिर यहाँ पे कॉमन हेडर दे दिया उसने। फिर देखो microsoft.com/en-in पे इसने भेज दिया। फिर एडोब एक्सपीरियंस मैनेजर, फिर ये कुकीज़ दे रखा है, ठीक है। और फिर नीचे आते हैं अपन माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड के ऊपर दे रखा है इसने, और सॉरी ये इसका टाइटल हो गया, इस वेबसाइट का टाइटल जो है वो ये दे रखा है यहाँ पे, ठीक है ना, ऐप्स एंड गेमिंग, ठीक है। तो इस तरीके से अपन को ये इसकी हेडर की इन्फॉर्मेशन कुछ मिल रही है और उसके अलावा यहाँ पे कुछ हेडर की इन्फॉर्मेशन भी आ गई है। तो ये सब मैं कॉपी कर लेता हूँ, तो मेरे हिसाब से मेरे पास काफ़ी नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, ठीक है। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ और डालता हूँ इसके अंदर व्हाट्सएप। और ये जो बेसिकली इन्फॉर्मेशन रहेगी हमारे काफ़ी यूजफुल आएगी जब हम लोग टेस्टिंग मतलब पेन टेस्टर जब इसको यूज़ कर सकता है व्हाट्सएप, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप का आउटपुट आ गया। उसके बाद फिर मेरा जो सेकंड आउटपुट आना चाहिए वो कहाँ से ले रखा है मेरा, व्हाट्सएप हो गया। नेटक्राफ्ट से भी अपन निकाल सकते हैं, नेटक्राफ्ट हो गया हमारा। उसके अलावा सर्वर का रिस्पॉन्स वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको। नेटक्राफ्ट जो है वो भी एक अच्छी वेबसाइट है, ठीक है ना, जिसके ऊपर आप किसी भी साइट के बारे में मतलब उसके होस्टिंग हिस्ट्री हो गया या फिर मान लो उसके सर्वर के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, तो ये भी अपन कर सकते हैं यूज़। यहाँ पे रिसोर्स में जाना है, रिसोर्स दिख रहा होगा आपको टॉप पे, डीएनएस सर्च में जाएंगे अपन नीचे आने के बाद, तो नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे साइट का नाम दिखेगा, उस साइट पे जाके आप डाल सकते हैं microsoft.com, ठीक है। और फिर सर्च पे क्लिक कर देंगे अपन, और यहाँ पे अभी अपन पूरी चीज़ निकाल रहे हैं। इवन अब जैसे यहाँ पे दे रखा है कि teams.microsoft.com, microsoft.com, ये रहा microsoft.com, तो लाइनक्स दे रखा है यहाँ पे, इसको ओपन कर लेते हैं भाई ये कौन सा सर्वर दे रहा है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे देखते हैं कहीं कुछ अपन को डिटेल दे रहा है नहीं दे रहा है। ये नीचे आ जाते हैं, कहाँ पे चला गया, ऊपर ऊपर ऊपर, ठीक है। देखते हैं अब एक बार यहाँ पे कि ना यहाँ पे मुझे नेम सर्वर दे रखा है ये, ठीक है ना। उसके अलावा नीचे आते हैं अपन को कुछ ईमेल आईडीज दे रखा है, आईपी एड्रेस आ गया मेरा, ये बार बार मेरा आईपी एड्रेस क्यों चेंज कर रहा है, हाँ इसका आईपी एड्रेस चेंज कर रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अभी ये वाला सर्वर मुझे रिस्पॉन्ड कर रहा है। यहाँ पे इसकी हिस्ट्री के बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं मिल पाई है मुझे। किसी और सर्वर के बारे में अगर मैं देखूँ तो क्या मिलता है, देखो एक बार वो भी चेक कर लेते हैं अपन, ठीक है। इधर आते हैं अपन, और जैसे ये देखा है admin.microsoft.com, और फिर देखते हैं, ये देखो यहाँ पे दे रखा है ना होस्टिंग हिस्ट्री। तो बेसिकली यहाँ पे इस तरीके से आपको वर्जन के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, पर Microsoft.com के बारे में अपन को बहुत लिमिटेड इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो भाई यहाँ पे थोड़ा चैलेंज हो गया कि अपन को उसमें कुछ ऐसे, जैसे ये है ना होस्टिंग हिस्ट्री दे रखा है, ऐसी इन्फॉर्मेशन अपन को नहीं मिल पाई है इस वाले में। दिख रहा है यहाँ पे IP address आ गया, कौन सा OS use कर रहा है, जैसे अभी विंडोज सर्वर 2008 यूज़ कर रहा है, तो 2008 यूज़ कर रहा है तो बेसिकली उससे पहले वाले मतलब इस वाले वर्जन में कौन से बग्स थे वो अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। 2016 यूज़ कर रहा था पहले ये, ठीक है ना, 6 अक्टूबर को ये यूज़ कर रहा था 2016, और फिर माइक्रोसॉफ्ट का IIS 10.0 version, उसके बाद कोई वर्जन आया नहीं आया, इस वर्जन में कोई कमी थी नहीं थी। ये चीज़ें हमें रिसर्च करनी होती है, ठीक है ना, information gathering से हमें ये चीज़ पता चलती है। तो मैं यहाँ बैक करता हूँ और फिर मैं स्ट्रगल करता हूँ Microsoft.com के लिए। यहाँ लाइनक्स दे रखा है, थोड़ा सा यहाँ पे कुछ चैलेंज लग रहा है मुझे, कोई दिक्कत नहीं है, एक तरीका फेल होता है तो आपका दूसरा तरीका अपना ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है, ठीक है ना। तो अपन उसके लिए ट्राई करेंगे। यहाँ से मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली तो मैं यहाँ डालता हूँ नेटक्राफ्ट से, मुझे बाबा जी का ठुल्लू मिला, नो इन्फॉर्मेशन, ठीक है। इसको मैं रेड से हाईलाइट करता हूँ, भाई मुझे यहाँ कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे और क्या दे रखा है, और कौन से टूल के नाम दे रखे हैं, व्हाट्सएप हो गया। सर्वर का रिस्पॉन्स से भी आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है, ठीक है ना। सर्वर का रिस्पॉन्स भी अगर आप निकालें तो उसमें भी काफ़ी कुछ मिल जाता है। जैसे मान लो दिखाता हूँ मैं आपको करके एक बार, जैसे मान लो कि आपके यहाँ पे साइट मैंने लोड कर रखी है और सेम टाइम पे मैं Microsoft.com भी लोड करता हूँ। अगर सर्वर के रिस्पॉन्स में होगा तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं किसी और तरीके से ट्राई करूँगा इसको निकालने के लिए, ठीक है ना। तो मैंने ये साइट भी लोड कर दी, ये साइट भी लोड कर दी। मैं अपने बर्प सूट में जाता हूँ, एक बार चेक करता हूँ। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको काफ़ी सारी साइट्स जो है वो आना शुरू हो गई। Microsoft.com मेरा टारगेट है, इसको मैं टारगेट को ऐड टू स्कोप में कर लेता हूँ, ठीक है। और एक मेरा डेमो टू टेस्ट फायर मेरा टारगेट ले लेते हैं अपन। कुछ चीज़ें वहाँ पे नजर नहीं आएगी तो कम से कम इस रेफरेंस से आप समझ तो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद फिर मैं इसको डिफाइन कर देता हूँ और फिर अप्लाई कर देता हूँ। अभी ये आ गया। अब देखो यहाँ पे आके अपन देखते हैं कि, और मैं इसको डिफाइन कर देता हूँ कि भाई मेरा स्कोप में होना चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मेरा तो रिस्पॉन्स देख लेते हैं, तो रिस्पॉन्स को दिख रहा है कि अपन को, देखो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर करता हूँ मैं इसको, यहाँ से समझने की कोशिश करते हैं तो TLS का वर्जन इसे दे रहा है, और फिर Microsoft publish underscore Microsoft underscore S, देखो यहाँ पे कहीं पे कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कर रहा है। पर वहीं अगर बात करूँ मैं दूसरे सर्वर की, जैसे दूसरा एप्लीकेशन है आपका डेमो टेस्ट फायर का, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे अपाचे कोयोटे मिल रहा है 1.1। तो बेसिकली ये भी एक तरीका है आपका सर्वर की डिटेल निकालने वाला, जरूरी नहीं कि आप उसी से निकालें, इससे भी निकाल सकते हैं। अब यहाँ नहीं मिली तो फिर क्या करें, तो भाई एक और ऑप्शन है हमारे पास, वो भी मैं भी ट्राई करूंगा, ठीक है ना। पहले अपन इसके अंदर अपन देख लेते हैं कि यहाँ सर्वर पे मुझे सर्वर के रिस्पॉन्स में भी कुछ नहीं मिला, तो डालता हूँ मैं यहाँ पे सर्वर रिस्पॉन्स नो इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो जहाँ जहाँ इन्फॉर्मेशन मिल रही है वहाँ पे कलेक्ट करते चलो और फिर आगे बढ़ते चलो। इसको भी मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अब देख लेते हैं एक बार। उसके बाद दूसरा वाला कौन सा कैटेगरी दे रखा है हमारा, उसके बाद review application meta files for information leakage. अब मेटा फाइल्स जो होती है बेसिकली हम लोग SEO के लिए यूज करते हैं। और robo.txt देखो यहाँ पे क्या बता रखा है कि analyse robo.txt and identify meta files from the website. तो आपको robo.txt analyse करनी है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आप कर सकते हैं मेटा फाइल्स को भी एनालाइज। अगर अपन एक बार चेक कर लेते हैं कि कौन कौन से अवेलेबल हैं, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले अपन इसकी कैटेगरी बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये अपन लेते हैं, और इसकी ना मतलब कोई सेल्फ प्रैक्टिस मैंने नहीं करी है, मैं डायरेक्टली लाइव आपके सामने ही कर रहा हूँ, ठीक है। तो पता नहीं क्या इन्फॉर्मेशन होने वाली, कुछ होगी या नहीं होगी ये मुझे भी नहीं पता, ठीक है। नहीं होगी तो कोई दिक्कत नहीं, अपन डाल देंगे। देखो ये जो है ना ये लाइव होता है, मतलब अगर आप भी किसी कंपनी के लिए कर रहे हैं ना तो आप जरूरी नहीं जिस डोमेन के लिए आप सर्च करने जा रहे हैं वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल ही जाएगी, गेटिंग अ पॉइंट। तो इसलिए कोई इशू वाली बात नहीं, अगर नहीं मिलता तो उसको ब्लैंक छोड़ दो और ना कैटेगरी डाल के छोड़ दो, भाई अपन ने इसकी टेस्टिंग करी और इसमें कुछ नहीं मिला अपन को, नो इन्फॉर्मेशन फाउंड, ताकि पता चल जाए कि यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन लीक नहीं हो रही है, ठीक है। तो अपना यहाँ पर आ गया है, तो अब ऐसा कर लेते हैं अपन, और एक बार अपन चेक करते हैं। मैं खोलता हूँ wget और फिर एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे microsoft.com slash, अब कौन सा एलिमेंट ऐड कर रहा था ये अपन को एक बार वो भी चेक कर लेते हैं अपन। यहाँ पे कोई en hyphen, sorry किधर गया मैं भूल गया, इधर कहीं कर रहा था, हाँ en-in, ठीक है, स्लैश robots.txt। एक बार चेक करके देखते हैं यहाँ पे कुछ मिल रहा है क्या। पहले ऐसा करते हैं कि इसको मैं अलग से फोल्डर बनाता हूँ, यहाँ पे मैं टेस्टिंग वाला cd testing, ठीक है, cd testing, इसमें घुस जाता हूँ मैं, ठीक है। अब उसके बाद फिर मुझे करना है wget और फिर मैंने यहाँ पे डाल देना है microsoft.com/en-in/robot.txt, यही था मेरे हिसाब से। मैं वापस से क्रॉस चेक कर लेता हूँ। ये हो गया, ये हो गया en-in, ठीक है, चलेगा। एक बार चेक करते हैं यहाँ पे कोई फाइल मुझे मिल रही नहीं मिल रही, अगर मिल रही तो फिर अपन डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। फॉरबिडन दे रहा है, यहाँ पे मुझे कुछ नहीं मिल रहा। Let suppose अब यहाँ पे अपन चेक करते हैं कि इसकी जगह मान लो ये कुछ होता facebook.com, facebook.com, ठीक है, robot.txt, okay, ठीक है। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे जो robot.txt ना, बेसिकली wget किस लिए काम आता है, ये कोई भी डेटा को डाउनलोड करने के लिए काम आता है। अगर मान लो कोई फाइल आपकी ना इंटरनेट पर रखी जाए तो कोई साइट का कोई पेज है उसको डाउनलोड करना है तो अपन wget का यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये एक ना बहुत हेल्पफुल लिनक्स का इनबिल्ट टूल है जिसकी हेल्प से आप किसी भी पेज को डाउनलोड कर सकते हैं आराम से, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे जो robo.txt होता है, robo.txt जिनको नहीं पता बता दूं मैं कि ना ये हम लोग SEO के लिए यूज करते हैं। इसके अंदर हम अलाउड और डिसअलाउड डायरेक्टरी का लिस्ट डाउन करते हैं, क्योंकि क्या होता है जैसे जो सर्च इंजन होते हैं उनके बॉट्स होते हैं, जैसे गूगल का बॉट्स होते हैं, तो गूगल का बॉट क्या करेगा, फेसबुक के साइट पर आएगा, साइट पर आने के बाद वो क्या करेगा, robo.txt पहले सर्च करेगा, robo.txt given होगा तो उसके पहले डायरेक्टरी उस फाइल को ओपन करेगा और वहां पे चेक करेगा वहां पे क्या क्या डिसअलाउ है, क्या क्या अलाउड है। जो अलाउड होगा उसको सर्च इंजन पे इंडेक्स कर देगा, मतलब उसकी एंट्री गूगल पे क्रिएट कर देगा, और जो डिसअलाउ होगा ना उसकी एंट्री कभी क्रिएट नहीं करेगा। तो डिसअलाउ बेसिकली साइट डेवलपर कौन सी डायरेक्टरी को करना चाहेगा, कौन से पेजेस को करना चाहेगा, उन पेजेस को जो वो चाहता है कि गूगल के ऊपर वो सर्च में ना आए, एडमिन पेजेस हो गया, ऐसे कॉन्फिडेंशियल पेजेस को वो डिसअलाउ करना चाहेगा। तो robo.txt से हमें वो इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, ठीक है। तो मैंने इसका जो है मैं एक बार चेक करता हूँ, ls मारता हूँ, हाँ तो robo.txt आ गया। कैट करके मैं robo.txt check कर लेता हूँ क्या कंटेंट। अब देखो ये कंटेंट दिख रहा होगा आपको, दिख रहा है ये सारा कंटेंट जो है वो robo.txt के अंदर आ गया। तो ये काफी कुछ चीजें मुझे मिल गई है यहाँ से, और कुछ डिसअलाउड डायरेक्टरीज भी मिल गई जो शायद फेसबुक नहीं चाहता कि हम देखें, पर अपन ने देख लिया क्योंकि अपन अभी information gathering पे हैं, ठीक है ना। काफी बड़ी फाइल दिख रहा होगा आपको, काफी बड़ी फाइल स्टार्ट होती है यहाँ से, है ना। Notice collection of a data of on Facebook through automated mean is prohibited unless you express written permission from Facebook और ये वो बिल्कुल ठीक है ना। मतलब ऑब्वियसली बात है कि आप ये इन्फॉर्मेशन को कभी भी बिल्कुल ले नहीं सकते कहीं किसी के लिए भी, ठीक है ना। फिर डिसअलाउ देखा, ये सारी डायरेक्टरीज जो है वो दे रखा है पूरा, मतलब ये सारी डायरेक्टरीज जो है ना बेसिकली डिसअलाउड है। और बेसिकली इसको चेक करने के लिए ना गूगल के बॉट्स वगैरह जो होते हैं, बिंग बॉट्स होते हैं, अलग देखा है ना, बाइडो स्पाइडर, उसके लिए यूजर एजेंट दे रखा है कि जब भी कोई वो बॉट अगर आएगा तो उसका अपना यूजर एजेंट आता है, तो वो थ्रो करता है रिक्वेस्ट। तो अगर यूजर एजेंट जो मैच होगा, जैसे बाइडो स्पाइडर मैच हो गया, तो ऑटोमेटिकली बाइडो स्पाइडर के लिए सिर्फ इतनी डायरेक्टरीज डिसअलाउड है, ठीक है ना। उसके अलावा देखो यहाँ पे बिंग बॉट के लिए ये डिसअलाउड है, समझ में आ रहा है आपको। तो इस तरीके से ना पूरा का पूरा डिफाइन कर रखा है। डिस्कॉर्ड अगर यूजर एजेंट में, जैसे हमारा, जैसा अभी दिखाता हूँ आपको यूजर एजेंट कहाँ नजर आएगा आपको, ऊपर करता हूँ मैं इसको, दिख रहा है यूजर एजेंट रिक्वेस्ट के अंदर आता है। जब अपन ने रिक्वेस्ट करी थी तो अपन ने किससे करा था, मोजिला फायरफॉक्स से करा था, ठीक है ना। तो यहाँ पे मोजिला फायरफॉक्स लिखा हुआ आ रहा है, तो यूजर एजेंट मेरा क्या हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, क्योंकि मैं फायरफॉक्स से ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ वेबसाइट पे। ऐसे ही यहाँ पे भी यूजर एजेंट मेरा डिस्कॉर्ड बॉट, तो बेसिकली जब कोई डिस्कॉर्ड बॉट जाएगा फेसबुक के ऊपर तो वो अपना यूजर एजेंट लेके जाएगा, तो डिस्कॉर्ड बॉट लिखा हुआ आएगा, तो उसको सिर्फ यही चीज अलाउड कर रखी है और डिसअलाउ कर रखी है, सॉरी, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये काफी हेल्पफुल रहता है हमारा। समझ में आ गया होगा मेरा आपसे ये wget जो है वो आराम से समझ में आ गया होगा, कैट आराम से समझ में आ गया होगा। कैट से हम लोग डेटा को व्यू करते हैं, मतलब जो कंटेंट होता है हमारे उसी फाइल का, उसको व्यू करने के लिए काम आता है, और wget से हम लोग डाउनलोड करते हैं किसी भी फाइल को, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। अब उसके बाद अपन ने ये कर लिया, तो अब इसकी अभी माइक्रोसॉफ्ट पे तो अपन कुछ नहीं मिला, फॉरबिडन आ गया, तो वहां पे अपन कुछ नहीं कर सकते। उसके अलावा देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, मेटा फाइल्स के बारे में भी आप इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो। तो मेटा फाइल्स के लिए डायरेक्टली आप सर्च को मतलब डायरेक्टली इधर साइट पर जाओ, microsoft.com type करो, microsoft.com, और इसका सोर्स कोड ओपन कर लो, और फिर डायरेक्टली वहां से भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ से, या फिर सॉरी microsoft.com। इसके अलावा आपको ठीक है, व्यू पेज सोर्स। तो यहाँ से भी हम लोग है ना मेटा टैग्स वगैरह जो है वहाँ से हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। दिख रहे होंगे आपको इधर नेम आ गया, कंटेंट आ गया, ठीक है ना, ये मेटा नेम्स हो गए हमारे, ठीक है। तो ये भी काफ़ी यूजफुल रहते हैं हमारे, ठीक है ना, चेक करने के लिए कि भाई पेज जो है किस हिसाब से क्या उसका कीवर्ड्स वगैरह वो सब चीज़ चेक करने का काम आता है। तो ये basically SEO point of view से काम आता है, ताकि आप एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन जो है ना वही आप कॉपी कर सको। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, enumerate application on web server. तो भाई आपको एप्लीकेशन सर्वर बेसिकली अब इनोमरेट करना है आपको एप्लीकेशन ऑन सर्वर की भाई वेब सर्वर पे कोई एप्लीकेशन होस्टेड है या नहीं, वो चीज़ आपको आइडेंटिफाई करनी। तो वो करने के लिए अपन एनमैप का यूज़ कर सकते हैं, उसके अलावा डीएनएस रिकॉन का कर सकते हैं अपन, और फीड्स का कर सकते हैं। तीनों चीज़ें अपने पास ऑप्शन है अवेलेबल, और इसकी एंट्री क्रिएट कर लेते हैं भाई ये हम करने वाले हैं, ठीक है। उसके अलावा इधर आते हैं अपन, यहाँ पे डालते हैं अपन, यहाँ पे अपन को पूरा पेज मिल गया। पेज के बारे में क्या डालोगे, पूरा पेज ही ले लिया अपन ने। तो अपन यहाँ पे डालते हैं robot.txt, robots.txt, file not found, ठीक है। इसके अलावा सोर्स कोड अवेलेबल, ठीक है, तो वो अवेलेबल है आपका, ठीक है ना। सोर्स कोड जो है आपका होम पेज ले देता हूँ, home page source code available, ठीक है। तो ये अवेलेबल है आपका। तो ये आप डाउनलोड करके रख लो किसी फोल्डर के अंदर, मतलब एक फोल्डर बना लो जिसके अंदर आप है ना, जैसे information gathering वाला हो गया, फोल्डर बना लो, उसमें जो भी आपके है ना, जो भी आप डाउनलोड कर रहे हो वो सब चीज़ें वहाँ पे स्टोर करते चलो, ठीक है। तो इस तरीके से अपना हो जाएगा। तो अब नेक्स्ट वाला जो है हमारा वो है ये वाला फोर्थ नंबर का। फोर्थ नंबर का जो पॉइंट है इसको अपन चेक करते हैं एक बार, Enumerate application on web server. तो वेब सर्वर पे हमें ये इनोमरेट करनी है, तो इसके लिए यहाँ पे जाते हैं अपन, ठीक है। उसके अलावा इसको मिडल में डालते हैं, और अब तीन चीज़ें हमें यूज़ करने वाले हैं हम लोग, एनमैप यूज़ करने वाले हैं, फीड्स करने वाले हैं और डीएनएस रिकॉन करने वाले हैं। तीनों चीज़ें आपको इधर ही मिल जाएगी, ठीक है। डीएनएस रिकॉन और फिर यहाँ पे हाइफन स्मॉल we और डी कर सकते हैं अपन, डी स्पेशली डोमेन के लिए, वी वर्बोस ताकि आउटपुट भी नजर आए आपका सामने, ठीक है ना। Microsoft.com के लिए करते हैं अपन डीएनएस रिकॉन और आइडेंटिफाई करते हैं, दिख रहा है आपको। अब जब आप है ना बाय डिफॉल्ट ये वाला कमांड, जैसे ये जो ये कॉमन कमांड है, ठीक है ना, जब आप कॉमन कमांड टाइप करोगे तो बेसिकली क्या होगा कि आपके उस कंडीशन के अंदर सारे बैनर, सारी इन्फॉर्मेशन को गैदर करेगा। मतलब कोई स्पेसिफिक डीएनएस रिकॉर्ड टाइप अपन ने डिफाइन नहीं करा, एनएस हो गया, एमएक्स हो गया, ए हो गया। आप चाहे तो इसके अंदर एक स्पेसिफिक जो आपका वो है डीएनएस रिकॉर्ड टाइप भी डिफाइन करते हैं, भाई मुझे एमएक्स की जरूरत है तो मैं एमएक्स ही डालूंगा, और आपको एनएस की जरूरत है आप एनएस डालेंगे। पर अभी हम लोग ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग कर रहे हैं, information gathering कर रहे हैं, तो अपन चाह रहे हैं कि कितनी मैक्सिमम से मैक्सिमम लेवल की इन्फॉर्मेशन हम लोग गैदर कर सके, तो वो हमारे लिए यूजफुल हो जाएगी। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे सारी चीजें इसने गैदर कर दी है, ठीक है। अब इसको अगर आप चाहो तो एक बार 15 रिकॉर्ड इसको फाइंड आउट हुए हैं, और 15 रिकॉर्ड को अपन यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और कॉपी सिलेक्शन, ठीक है। और फिर एक बार इसको अपन सिस्टमैटिक वे से यहाँ पे डीएनएस रिकॉन, और यहाँ पे अपन पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो मेरे को ये रिकॉर्ड मिला है यहाँ से, अपन ने ये सेव कर लिया है। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या देखा है कि डीएनएस रिकॉर्ड हो चुका है। उसके अलावा एनमैप से अपन एक बार फिर से ट्राई कर लेते हैं, फिर से भी अच्छा है। इसको यहाँ पर डालता हूँ मैं, नीचे करता हूँ मैं, क्लियर मारता हूँ इसको, ठीक है। सो FIERCE और स्पेस डबल हाइफन डोमेन और फिर स्पेस microsoft.com। अभी जो बता रहा हूँ मैं, क्योंकि क्या होता है कि जब हम लोग टेस्टिंग करते हैं ना तो basically we have limited number of time. अब ये जो आप OWASP top 10 की चेकलिस्ट आप फॉलो कर रहे हो ना, ये आप तब फॉलो करो जब आप किसी कंपनी के लिए ही काम कर रहे हो और उसी के डोमेन और उसी के सर्वर्स पे आपको काम करना है। एज अ कंसल्टेंट अगर आप किसी की टेस्टिंग कर रहे हैं, किसी अदर कंपनी की टेस्टिंग कर रहे हैं और उस टाइम में अगर आप ये सब स्टेप फॉलो करने बैठ गए ना तो भाई बहुत ज़्यादा टाइम लग जाना है और शायद कंपनी इतना पे आउट भी नहीं करे। आप उनसे पूछ सकते हैं, अपने जो सीनियर हो, जैसे जो भी आपके ना सीनियर मैनेजर होगा, आप उससे पूछ सकते हैं कि भाई जो टेक्निकल है स्पेशली है ना, आप उससे पूछ सकते हैं कि क्या मैं OWASP top 10 की मतलब OWASP की ना चेकलिस्ट फॉलो कर लूँ। अगर वो मना करते हैं, क्योंकि उसमें ऑब्वियसली बात है काफ़ी टाइम लगना है और इतनी इन डेप्थ में कोई करता नहीं है, तो वो मना कर सकते हैं आपको। और अगर आपको बोलते हैं कि हाँ करना है, अगर आप अपनी खुद की कंपनी के लिए कर रहे हैं तो OWASP का जो चेकलिस्ट है ये ज़रूर फॉलो करें, ये काफ़ी यूजफुल होती है। और उस कंडीशन में जब कोई एक्सटर्नल ऑडिटर आके ऑडिट करेगा आपकी वेबसाइट को तो उसको बहुत कम बग मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपने ऑलरेडी काफ़ी कुछ कर लिया। इसलिए ये सीरीज जो है ना ये काफ़ी एक नेक्स्ट लेवल की होने वाली है और ऐसा कंटेंट्स आपको सिस्टमेटिक वे में कहीं नहीं मिलने वाला मेरे हिसाब से तो, जितना मैंने देखा है। तो उसके लिए यार अगर आप चाहें तो हमारी मेंबरशिप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। मेंबरशिप जो रहेगा ये आपका साइबर मानिया थर्ड लेवल की मेंबरशिप है, जिसके अंदर ये पूरी सीरीज आएगी। नवंबर एंड तक ये सीरीज मैं पूरी कंप्लीट कर दूंगा किसी भी हालत के अंदर। So you will have 1 month और 1 मंथ के अंदर आप काफी कुछ सीख सकते हैं इससे, ठीक है। तो यहाँ पर डाल दिया मैंने फीड्स और एंटर मार दो, डोमेन डाल, डबल हाइफन डोमेन लिख दो और स्पेस देके डोमेन का नाम लिख दो, that's it. अब दिख रहा है ये भी आपको। अब इसमें क्या है कि इसके नियर बाय डोमेन्स भी दे देता है कि भाई अगर मान लो आपने कोई रेंज ली है तो accounts.microsoft.com लिया है, ठीक है ना। तो इसके ये जो इसका आईपी रेंज है इसके आसपास का दिख रहा है आपको, ये सारे आईपी इसके आसपास के ही रेंज वाला ले रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे दे रहा है कि जैसे दिख रहा है ना आपको नियर बाय, तो नियर बाय कौन कौन सा, तो agents.microsoft.com पर ने डाला यहाँ पे, तो इसके नियर बाय मतलब देखो 46 आ रहा है, लास्ट वाला दिख रहा होगा आपको यहाँ पे 46 आ रहा है, तो 44, 45, 46, 46 पे तो दे रखा है, 44, 45 पे भी कुछ अवेलेबल है। तो इस तरीके से ये जो है ना ये काफी यूजफुल इन्फॉर्मेशन होती है अगर मान लो आप है ना कलेक्ट कर रहे हैं जितनी मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन। फिर अपन को देखना है इनमें से कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो मेरी बहुत कॉन्फिडेंशियल और जिसको मैं बाहर नहीं डाल सकता, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखो यार अपन माइक्रोसॉफ्ट कर रहे हैं, ऑब्वियस बात है, आपको पता है कि यार microsoft.com जो है ना छोटी साइट नहीं, छोटी कंपनी नहीं, बहुत बड़ी कंपनी है, तो इसलिए it takes longer time to complete this particular entire process. तो ठीक है, कुछ टाइम लगेगा तो अपन वेट कर लेते हैं, देखते हैं कि कितना टाइम लगा रहा है ये। साथ में इसके बगल में अपन एक और टैब ओपन कर लेते हैं ताकि अपन एनमैप के ऊपर भी थोड़ा सा काम कर लें, ठीक है ना। तो अपन एक नया टैब ओपन करते हैं, उसको होने देते हैं अपन, और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं कमांड दिखाता हूँ आपको nmap -v। अभी जो मैं देख रहा हूँ 20.112.52.29, ये जो है microsoft.com का ही। अगर आपको चेक करना है तो just ping this device, ping.microsoft.com डाला अपन ने, दिख रहा है आपको यहाँ पर आ गया, तो ये आपका आईपी एड्रेस आ गया। तो इसी आईपी एड्रेस का आपको मेन डोमेन को ही पिंग करके और उसी के बारे में आपको डिटेल निकालनी है यहाँ पर, ठीक है। तो एनमैप अपन कर रहे हैं इस वाले के ऊपर ताकि अपन चेक कर सके इस आईपी एड्रेस पे कितने इस आईपी एड्रेस पे कितने सर्वर, मतलब क्या वेब सर्वर है या नहीं है। अब ये तो मैंने आपको बताया एक आईपी एड्रेस का, पर आपने ऑलरेडी प्रीवियस स्टेज के अंदर काफी सारे आईपी एड्रेस ऑब्टेन कर लिए, दिख रहा होगा ये सारे इन सारे आईपी एड्रेस पे। अब आपको यही सेम कमांड इन सारे आईपी एड्रेस पे चलाना है ताकि अपन ये चेक कर सके इन सारे सर्वर्स के ऊपर क्या कोई वेब सर्वर रन कर रहा है नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो मैं अभी सिर्फ कर रहा हूँ microsoft.com के लिए, पर आपको जितने भी आईपी एड्रेस ऑब्टेन करें उन सब के लिए करना है। इवन अगर आप चाहें तो नीचे अगर आए अपन तो यहाँ पे भी काफी कुछ जानकारी दे रखी है, इनके लिए भी आप कर सकते हैं ये आइडेंटिफाई करने के लिए किस पे एप्लीकेशन अवेलेबल है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मेरे दो पोर्ट दे दिए हैं और एक बार चेक कर लेता हूँ मैं, ये भाई अभी चल ही रहा है एनमैप का आउटपुट मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इवन आप इसको सेव भी कर सकते हैं, वो भी एक है ना, दोनों एक सेम बात है, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो वो सेव भी कर सकते हैं अपन, और बाकी डायरेक्टली मैं यहाँ से भी सेव कर सकता हूँ। तो नीचे आता हूँ मैं और फिर यहाँ पे डालता हूँ मैं एनमैप, ठीक है, और ये आउटपुट आ गया आपका। उसके बाद फिर अपना जो नेक्स्ट रहता है, अभी ये जो है ना, ये तो भाई बहुत लंबा चलना है क्योंकि आपको पता है यार डीएनएस की इन्फॉर्मेशन, चलो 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 बच गया बच गया भाई, ये बहुत लंबा चलने वाला था। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कॉपी कॉपी कॉपी, भाई कितना बड़ा सारा है, मतलब इतने सारे डिटेल मिल जाएगी ना। और एक टीम बैठ जाना, मतलब अगर 25-30 बंदों की टीम, मतलब 25-30 ज़्यादा बोल रहा हूँ मैं, अगर आप है ना 10-15 बंदे भी ढंग से बिठा दोगे ना तो भाई खत्म है फिर तो। इवन if you want तो आप है ना साथ में इसका जो आउटपुट रहेगा वो भी आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं डायरेक्टली, मतलब आज का जो कमांड्स वगैरह है वो भी आप डाल सकते हैं, वो भी एक है ना ऑप्शन है आपके पास। भाई ये बता रहा हूँ मैं, रियल टाइम में हम ऐसी टेस्टिंग करते हैं, ये तरीका होता है, ठीक है ना। सो आपको जो काफ़ी चीज़ें मिल रही है वो काफ़ी फिल्टर होके नहीं मिल रही, मतलब ये सब चीज़ें हम लोग कर रहे हैं डेली के हिसाब से, तो ये काफ़ी कुछ अच्छी जानकारी आपके लिए है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने चल लेते हैं, चेकलिस्ट किधर गई, ये रहा, ठीक है। तो अपना ये वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। एक मिनट कहाँ चला गया मैं, सॉरी क्या दिखाने वाला था मैं, हाँ ठीक है। तो अगर आप चाहें तो जैसे यहाँ पे अगर आप चाहें तो उनका पर्टिकुलर आप अपना कमांड भी जो है ना वो ऐड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें कि भाई मुझे टूल का ही नाम ऐड करना है तो बस आप टूल के नाम के बाद और नीचे आप है ना उसका आउटपुट जो है पेश कर सकते हैं, मतलब दोनों एक ऑप्शन है आपके पास। तो एनमैप हो गया हमारे पास, ठीक है ना। उसके अलावा इसके ऊपर वाला जो डीएनएस रिकॉन हो गया, ये तीन चीज़ें थी इसके अंदर, वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसको इधर डालते हैं अपन और यहाँ पर आ जाएगा हमारा एक्सेल, ओपन कर लेते हैं फटाफट। अभी हो गया फोर्थ, फिफ्थ नंबर पे आते हैं। फिफ्थ नंबर वाला जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे अपन को मिलती कुछ अच्छी जानकारी। तो नीचे आते हैं अपन, बिल्कुल नीचे जाते हैं अपन, काफ़ी लंबा हो रहा है, थोड़ा सा और नीचे, ठीक है, यहाँ पर आ गया है, ये डाल दिया अपन ने। और इंफॉर्मेशन लीकेज, या review web page comments and meta data for information leakage. तो इंफॉर्मेशन लीकेज के लिए अपन को ये चीज़ चेक करनी है, ठीक है ना। तो इसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दो, पेस्ट करने के बाद इधर वर्ड में ऐड कर दो, ऐड करके बीचों बीच डाल दो इसको, और उसके बाद नीचे वाला जो पार्ट है, और खत्म हो गया नीचे, क्या बात है, चलो बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, एक नया फटाफट इंसर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो अपन यहाँ पे नीचे ऐड कर देते हैं। अब ऐड करने जा रहे हैं अपन क्या, देखो यहाँ पे क्या देखा है कि ना find sensitive information from web page comment and meta data on source code. तो भाई सोर्स कोड रिलेटेड आपको यहाँ पे कुछ काम करना है, ब्राउज करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बता दूं मैं आपको, अगर आप कोई भी साइट को ब्राउज कर रहे हैं तो वहाँ पे बर्प सूट का यूज करो। बर्प सूट के अंदर भी एक ऑप्शन आता है जहाँ पे आप है ना कमेंट्स जितने भी होते हैं ना, क्योंकि क्या होता है जैसे जब हम डेवलप कर रहे हैं, डेवलपमेंट के दौरान हम लोग जब पीछे कोई सोर्स कोड लिख रहे हैं तो हो सकता है किसी जगह आपको लगे कि यार यहाँ पे मुझे कुछ इशू आ रहा है, या फिर पर्टिकुलर चीज़ों को सिंक करने के लिए आपने हर जगह कमेंट ऐड कर दिया। कमेंट बेसिकली कमेंट होते हैं डेवलपर के लिए समझने के लिए कि यहाँ पे उसको क्या ऐड करना था या पर्टिकुलर ये प्रोग्राम किसके लिए बनाया गया, ठीक है ना। तो वो कमेंट जो होते हैं ना, कई बार वहाँ पे हम डालते हैं कि ये एडमिन पैनल, एडमिन लिंक है, एडमिन URL है, या फिर ये ओपन API हो गया, या ऑथेंटिकेशन हो गया, या फिर फॉर्म हो गया। ऐसा कोई भी अगर कमेंट ऐड कर रहे हैं जो बेसिकली डेवलपर के लिए होता है समझने के लिए, वो कोड का पार्ट नहीं होता और वो रन भी नहीं करता एज अ कोड, ठीक है ना। तो वो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन अगर अपन गैदर कर लेते हैं किसी वेबसाइट से तो वो हमारे काफ़ी यूजफुल होती है। हो सकता है कि वहाँ पे कुछ आपको हार्ड कोडेड पासवर्ड मिल जाए जो टेस्टिंग के दौरान एक डेवलपर ने यूज़ करा था और वो हटाना भूल गया। ध्यान दें कि ना टेस्टिंग के अंदर हम लोग सिर्फ वही चीज़, मतलब सिर्फ वही चीज़ नहीं, वो चीज़ भी कवर करते हैं जो शायद किसी डेवलपर ने गलती करी और वो अपन कैप्चर कर सके प्रॉपर तरीके से। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है as an attacker point of view, ठीक है। तो अब जैसे मान लो मैं दिखाता हूँ आपको कि मैंने कोई भी साइट जो है स्क्रॉल करी है, जैसे मैंने microsoft.com मैंने अभी जस्ट स्क्रॉल करा, नीचे आता हूँ मैं तो नीचे मेरा एक पेज लोड हो गया होगा, दिखा जाए तो ये वाला EN वाला पेज जो है मेरा लोड हो चुका है, ठीक है। अब या फिर मैं सीधे यहाँ पे जाता हूँ टारगेट के अंदर, यहाँ पे भी है, उसके अलावा microsoft.com दिख रहा होगा यहाँ पे anti-CSRF token, इतने तो बग पहले दे दिया भाई ने। अब इसको राइट क्लिक मारता हूँ और फिर एंगेजमेंट टूल में आप जाके चेक कर सकते हैं। एंगेजमेंट टूल में जाएंगे अपन, यहाँ पे देखा है कि ना फाइंड कमेंट्स, तो कमेंट्स पे जब मैंने क्लिक करा दिख रहा होगा आपको यहाँ पे कुछ कमेंट्स जो है वो अवेलेबल हो सकते हैं अगर किसी ने डाले हों तो, ठीक है ना। तो अब मैं डालूंगा, यहाँ पे दिख रहा है आपको यहाँ पे कुछ कुछ कमेंट्स जो है अवेलेबल है। किधर है ये रिस्पॉन्स के, ये देखो यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, स्लैश स्टार और स्टार स्लैश, इसके बीच में यहाँ कमेंट दे रखा है, ठीक है ना। तो बेसिकली आप इस पर्टिकुलर यूजफुल फीचर के थ्रू आप ये पूरा काम कर सकते हैं। जैसे इसकी स्कैनर के थ्रू अपन आइडेंटिफाई करा, कमेंट पे चेक करके रखो, अपने आप बताया कि भाई कौन सा क्या चीज़ ये लीक कर रहा है, ठीक है ना। तो ये आ गया 1 2 3। इवन आइटम के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या चीज़ गिवन है, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे आइटम के अंदर भी यहाँ पे डिफाइन कर रहा है कि क्या मतलब कॉमेंट जो है ना अवेलेबल है इस पेज के ऊपर, ठीक है ना। वो रिस्पॉन्स के दिख रहा होगा आपको यहाँ पर, रिस्पॉन्स के अंदर ये चीज़ आ रही है, jQuery का कुकीज़ प्लगइन वर्जन 1.4.1, और यहाँ से भी उठा लेता है वो कि भाई आपने कोई पुराना वर्जन यूज़ कर रहे नहीं कर रहे, ठीक है ना। तो ये दिख रहा है आपको, ये काफी कुछ है, license for license information see this, तो भाई यहाँ पे लाइसेंस की कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, ठीक है ना। Config file for at.js library दिख रहा होगा आपको, सी टारगेट प्रॉपर्टी here. तो यहाँ पे कुछ हार्ड कोडेड अगर अपन को मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे कि देखा है डिमांड बेस डेटा प्रोवाइडर, ये देखा यहाँ पे नाम, वर्जन, टाइम आउट और कुछ यहाँ पे एक है ना API का URL भी देखा दिख रहा होगा आपको। भाई यहाँ पे API की जो है शायद रिलीज हो रही है, दिख रहा होगा आपको। ये भाई मैं लाइव कर रहा हूँ और माइक्रोसॉफ्ट के अंदर अभी जस्ट निकाला मैंने ये, ठीक है ना। तो ये इस तरह की मतलब बेसिक, मतलब ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट मतलब छोटी छोटी चीजों को जब कलेक्ट करते हैं ना तो you will be able to identify कि भाई यहाँ पे मुझे बग मिल जाएगा। और ये जो मैं बता रहा हूँ पाथ आपको, मतलब ये सीरीज है ना भाई, बता रहा हूँ अगर आप बग हंटिंग के अंदर राइट वे में जाना चाह रहे हो ना तो ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे हम एक वो छोटी छोटी चीजें कवर करने वाले हैं जो एक बड़ा डेवलपर भी छोड़ देता है, मतलब बड़ी कंपनी से भी छोटी छोटी गलती होती है और वही हमें पकड़नी है, और वो कैसे पकड़ेंगे, इस सीरीज के अंदर पकड़ेंगे अपन, ठीक है। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे URL वगैरह, अब इसको आप URL को कर सकते हैं कॉपी और फिर एक बार कर सकते हैं यूज वगैरह इसके अंदर, ठीक है ना। तो ऐसे कुछ चीजें दे रखी है यहाँ पे। कोई अगर URL मिल गया जहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, कोई ओपन URL मिल गया जहाँ से किसी सर्वर का एक्सेस मिल रहा है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है और इसको आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं बेसिकली, ठीक है ना। ये रिपोर्ट भी कर सकते हैं कि भाई यहाँ पे कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन जो है वो लीक हो रहा है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको यहाँ मिल जाती है। तो ये काफी कुछ इंपॉर्टेंट जो है ना रहता है टेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो मैं की वाला पार्ट ले लेता हूँ क्योंकि मुझे लगा वो काफी इंटरेस्टिंग था, है ना। तो इधर नीचे आते हैं अपन JS files के अंदर रिफ्लेक्शन, ये ला, ठीक है। सो पेज रिक्वेस्ट पेज दे रखा है यहाँ पे JS वाला, इसको जाके यहाँ पे etc/ ठीक है, यहाँ पे एक कमेंट मिला मुझे JS नीचे, और यहाँ पे मुझे मेरे को एक की मिल गई, ठीक है ना। तो I will just prefer for this key, ये की मिली मुझे, ठीक है, साउंड्स गुड। तो मतलब ये डमी देखा दिख रहा होगा आपको api.company target company-target.com API, फिर ये ip.json और की दे रखा है। तो इस टाइप की कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे लिए काम की होती है, तो मैंने एक यहाँ पे नोट डाउन कर लिया, ठीक है। सो ये पहली वीडियो है, इसमें ज़्यादा मैं कुछ आगे नहीं बढ़ूंगा अब, और अब जो है आने वाली वीडियोस जो रहेंगी वो आपकी रहेंगी हमारी पेड सीरीज के अंदर। तो इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, और इवन आप चाहें तो मतलब प्रॉपर रिपोर्ट बना दी मैंने आपके सामने अभी थोड़ी देर के अंदर ही। इसको जाके अपन एक बार थोड़ा सा इसका लेआउट वगैरह भी चेंज कर लेते हैं, डिज़ाइन में जाके थोड़ा सा इसकी पुताई कर देते हैं अपन बेसिकली देखा जाए तो। ओ भाई तो बड़ी गंदा सा हो रहा है, रहने दो यार, तो सिंपल ही अच्छा करा था, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपन थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं, इवन कोई कलर चाहो तो ब्लू कलर जो है ना वो कॉमन कलर है जो हम लोग यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली आपका ये बन जाएगा ब्लू कलर। एक सेकेंड, ये थर्ड, वेरी गुड, ये हो गया आपका फोर्थ, और उसके बाद नीचे आओ नीचे आओ नीचे आओ नीचे आओ, बहुत सारी इंफॉर्मेशन है भाई यहाँ तो, नीचे आता हूँ नीचे, और फिर यहाँ पे ठीक है कमेंट वाला लास्ट सेक्शन है हमारा। सो ये हो गया, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है। इसको थोड़ा सा अपन लेआउट वगैरह अच्छा फिक्स कर दो यार इसका, और थोड़ा सा ऐसा लगना चाहिए कि यार भाई अपन ने बनाया है। ये हो गया आपका, ठीक है। तो ये मैंने, हाँ ये मेरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद फिर मैं चाहूँ तो यहाँ पे मैं एक ना होम पेज का ब्लैंक पेज ऐड कर दूँ मैं स्टार्टिंग में ही, ठीक है। तो कवर पेज ऐड कर देता अपन, information gathering, ठीक है, OWASP checklist v4, यही था नाम, टेस्टिंग गाइड पूरा डालते हैं यार, क्या जा रहा है ये यहाँ पर आ गया ये सर भाई आराम से, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा हो गया ऊपर नीचे तो यार, ठीक है, यही सही है हमारा। इसको करते रहेंगे, ब्यूटीफुल जो बनाना है वो अपन बनाते रहेंगे इसको आराम से। फर्स्ट टाइम है आज का 1 तारीख, company name hacker vlog academy, hacker vlog की अकेडमी है ना, सही बात है। एड्रेस दे रखा है www.asdacademy.in। I know कि यहाँ पे वेब एड्रेस नहीं, लोकल एड्रेस पूछ रहा है, पर जिनको इंक्वायरी करनी है कोई कोर्स की तो वो यहाँ पे asdacademy.in के ऊपर इंक्वायरी कर सकते हैं। चाहे अगर वो हमसे कॉन्टैक्ट करना, संपर्क करना चाहे किसी भी कोर्स के बारे में तो 9680100 और 687 के ऊपर आप कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करके आप कनेक्ट करिए हमारे साथ में। और ये हो गया हमारा कंप्लीट। अरे रे भाई, ठीक है। सो ये आपकी एक छोटी सी रिपोर्ट बना दी मैंने आपकी information gathering की OWASP checklist version 4। सो ये सीरीज होने वाली काफ़ी इंटरेस्टिंग, क्योंकि इसके अंदर आप काफ़ी कुछ सीखने वाले हैं और यही सब चीज़ें आपके काम आने वाली है कंपनीज के अंदर, जो शायद बहुत कम जगह आपको मिलेगा। I hope आपको ये जो वीडियो है अच्छी लगी होगी, और लगी है तो प्लीज़ ज्वाइन करना ना भूलें Cyber-Mania। अगली वीडियोस जो हैं वो सीधे के सीधे Cyber-Mania में अपडेट होगी। अगर आप मेंबर होंगे तो आपको ऑलरेडी नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस मंथ के अंदर हम लोग इस पर्टिकुलर पूरी सीरीज को कंप्लीट कर देंगे जो जो इसके अंदर अवेलेबल है, ठीक है ना। ट्राई करेंगे मैक्सिमम चीज़ें हम लोग कवर कर सके, जो चीज़ अवेलेबल नहीं हो पाएगी वो तो नहीं कर पाएंगे, पर मैक्सिमम चीज़ें हम लोग इसमें ट्राई करें कवर करने के लिए, नहीं तो उसके बारे में जानकारी जरूर देंगे। सो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, take care, bye bye.